आज हम आपके लिए लेके आए हैं नवरात्रि के व्रत में खाए जाने वाली राजगिरा के आटे की पूरी की रेसिपी। नवरात्रि के व्रत में चाहे कोई भी रेसिपी बनाइए, ये राजगिरा के आटे की पूरी आपकी व्रत की थाली को ज़रूर कंप्लीट करेगी और इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम मेहनत से और बहुत ही कम सामग्री से बनती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। Welcome to cook with Bhumika. Rajgira के आटे की पूरी बनाने के लिए चाहिए दो कप राजगिरे का आटा। इसके बदले आप कुट्टू का आटा या सिंगाड़े का आटा, जो भी आप व्रत में खाते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। एक आलू को उबाल कर छील लेंगे। क्योंकि ये व्रत की रेसिपी है इसलिए स्वाद अनुसार सेंधा नमक, एक टीस्पून मूंगफली का तेल मोयन के लिए और थोड़ा सूखा आटा पूरी बेलने के लिए ज़रूरत के अनुसार इस्तेमाल करेंगे। और आटा लगाने के लिए गुनगुना पानी ज़रूरत के अनुसार इस्तेमाल करेंगे और तलने के लिए तेल। सबसे पहले आलू को कद्दूकस कर लेंगे क्योंकि इसे हाथों से मैश करके डालने से आटे में गांठें पड़ सकती हैं। अब हम राजगिरा के आटे में पानी के अलावा बाकी की सारी सामग्री मिला देंगे। अब हम सारी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमेशा दो कप राजगिरा के आटे के लिए एक उबला हुआ आलू इस्तेमाल करें। ये एक परफेक्ट रेशियो है अच्छी राजगिरा की पूरी बनाने के लिए। और राजगिरा के आटे के बदले आप कुट्टू का आटा या सिंघाड़े का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं और आलू के बदले एक केला इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसका न ज़्यादा सख्त और न ज़्यादा नरम ऐसा आटा लगाएंगे। पानी हमेशा धीरे धीरे करके ही डालें, नहीं तो आटा एकदम नरम हो सकता है। पूरी का आटा तैयार है। अब हम इसे थोड़ा सा तेल लगाकर मसल कर चिकना कर लेंगे। आटा अच्छे से चिकना हो गया है और ये न ज़्यादा नरम है और न ज़्यादा सख्त है। और इतना आटा लगाने में हमने आधे ग्लास से भी कम पानी का इस्तेमाल किया है। इस रेसिपी के लिए हमेशा गुनगुना पानी ही इस्तेमाल करें, इससे पूरी बहुत ही बढ़िया बनती है। अब हम इसे ढककर करीबन पाँच मिनट का रेस्ट देंगे। इसे ज़्यादा इसे ढककर नहीं रखना है। इसे पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसे खोल लेंगे। पूरी बनाने के लिए आटे में से छोटी छोटी लोइयां तैयार करेंगे और दोनों हाथों की सहायता से इसे अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे। अब इसे सूखा आटा लगा देंगे और एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे। इसे चकला और बेलन की सहायता से बेल लेंगे। इस रेसिपी के लिए पूरी को थोड़ा मोटा बेलेंगे ताकि पूरी अच्छी बने।
ये रेगुलर पूरी की तरह नहीं है, इसलिए इसका किनारों से फटना एकदम नॉर्मल है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपकी पूरी की किनारे फट रही है तो आप इस तरह से इसे जोड़ सकते हैं। पूरी बेलकर तैयार है, ये देखिए। और इसे इतना ही मोटा बेलेंगे ताकि पूरी अच्छी बने और इसी तरह से बाकी की पूरी बना लेंगे। अगर आपको पूरी बेलने में दिक्कत आ रही है तो दोनों हाथों को तेल से ग्रीस कर लें और लोई को दोनों हाथों की सहायता से अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे और इसे चपटा कर देंगे। इसी तरह से दोनों हाथों की सहायता से बिना इसे बेले बड़ी ही आसानी से पूरी बना सकते हैं। ये देखिए, जब तक पूरी बेल रहे हैं तब तक तेल गरम करने के लिए रखेंगे। पूरी को हमेशा तेज आंच पर और एकदम गरम तेल में ही डीप फ्राई करें। पूरी को चम्मच की सहायता से हल्के हाथों से दबा लेंगे। जैसे ही पूरी पर गरम तेल पड़ेगा वैसे ही पूरी फूलना शुरू हो जाएगी और जैसे ही पूरी फूल जाएगी हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ भी गोल्डन होने तक डीप फ्राई कर लेंगे। पूरी दोनों तरफ से गोल्डन हो गई है। अब चम्मच को खड़ा करके इसका एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में ही निकाल देंगे। ये देखिए, बढ़िया सी सुनहरी गुब्बारे जैसी राजगिरा के आटे की पूरी तैयार है। ये देखिए, Navratri Special Vrat Recipe राजगिरा के आटे की गर्मा गर्म और सुनहरी पूरी तैयार है। आप इसे सामक के चावल की खीर या फिर आलू की सूखी सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं। और ये दोनों रेसिपी आप हमारे चैनल के नवरात्रि स्पेशल प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो इस नवरात्रि आप अपने व्रत की थाली राजगिरा के आटे की पूरी इस रेसिपी से ट्राई करके ज़रूर कंप्लीट करें और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Stay tuned for more recipes. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ में ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। इससे हमारे चैनल की हर सिंगल अपडेट आप तक रेगुलर पहुंचेगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट करें। हम बहुत जल्द वापस आएंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए happy cooking, happy eating. Thank you for watching my video.